हेलो दिएर स्ट्ट्ट सागत आप सभी का बाया रूट्स में आज हम डिसकस कर रहे हैं बायो डैवर्सिटी एंड कंदर्वेशन के फूर्थ लेक्चर को इस लेक्चर में हम डिसकस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट आप डिये वह कुछ डेटा के बारे में तो विद्ट आप आपना आज का वीडियो लेक्चर आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है इंपोर्टेंस ऑफ बायो डाइवर्सिटी इंपोर्टेंस ऑफ बायो डाइवर्सिटी यहां पर हमें से बताया गया है कि जो बायो डाइवर्सिटी वाला रीजन होता है निटा उस रीजन के अंदर एक विशेष्था एक खास बात होती है वह मौर स्टेबल होता है अब कोई सिस्टम स्टेबल है या नहीं है यह कैसे पता लगता है या फिर इस्टेबिलिटी की पहचान कहे लिया हम कि क्या होती है तो हम इस्टेबल शब्द को समझना चाहते हैं कि आफिर इको सिस्टम दिखता क्या ता इसके नमें पीच्टर को अच्पार एकोसिस्ट्म इसमें लह देके एक दो बाते होती है ऐसा इकोसिस्टम जो ज्यादा इसके वल होता है यानि कि जो आपकम और बाइडाइवर्सेटी रिच एको सिस्टम होता है वह रेजिस्टेंट शो कर सकता है यानि कि वह रेजिस्टेंट होता है रेजिस्टेंट टू वर्ड एनी डिस्टर्बेंस यह disturbance नेचुरल भी हो सकती है प्राक्रितिक आपदाओं के रूप में या फिर man-made भी हो सकती है ठीक है कैसी हो सकती है man-made हो सकती है for example नेचुरल में हम लिखते हैं फ्लड या सुनामी किसी एक इको सिस्टम में अर्थ में अगर इस तरह के नेचुरल डिसेवेंस आ रहे हैं फिर भी इको सिस्टम सर्वाइब कर पाता है और इसके अलावा इसके अंदर क्या पाया जाएगा इसके प्रति रेजिस्टेंट वह इसको अराम से झेल लेगा और उसको बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा इस चीज़ से और दूसरी चीज़ जो होगी ऐसा एको सिस्टम रजिस्टेंट होगा टूवर्ड अब इसको क्या मतलब है एलियन इस्पीशीज किसी दूसरे ग्रह से आने वाले के लिए नहीं कहा गया है कोई भी दूसरे इको सिस्टम का जीब जब इस दूसरे इको सिस्टम में एंटर कर जाए तो यह क्या हो जाता है हमारा एलियन इस्पीशीज हो जाता है लागे और किको सिस्टम के अंदर बाहर की सिस्टम से अपने साथ एब्सॉप कर लेंड कर लें तो इसका मतलब किको सिस्टम रजिस्टेंट है तो वर्यक्वड जानते हैं लेकिन वहीं पर अगर आप बात करो किसी ऐसे एक्ञाम्प अगर उसे हम कि लेक के लाइब के सारी लाइब खराब जाएगी जूँकि यह वह बहुत ज्ञादा अक्सिजन युज करेगा और लाइब को नुक्सान होगा और वह मरना शूरू जाएगी तो लेख झो है वो अपके इस एलिए स्पीशी माट नहीं पाया अपना नहीं पाया या नहीं कि कहीं ना कहीं आप कह सकते हो एक सबंद स्टेमffen एड कोई ने चल कि तो इफेस्ट के स wz क्रॉषन यह को देखने को नहीं और यह सबसे ज्यादा अनिस्टेबल होती है जैसे होती है इसके अंदर बाइयो डाइवर्सिटी बहुत कम होती है और जासा कि नहीं होगी और इस्टेवलिटी नहीं होगी तो अपना नेक्स टॉपिक शुरू करते हैं सब्सक्राइब जो कि है नियुक्त और स्टेविलिटी एंसी आठीने स्टेविलिटी को किन एक्जाम्पल्स के तुरू किन साइंटिस्ट के समझाया है है हमारा टॉपिक है समय कॉंसेप्ट और स्टेविलिटी हम इस कॉंसेप्ट को दो अलग अलग साइंटिस्ट के नजरिये से समझेंगे पहले जिन साइंटिस्ट के नजरिये समझेंगे उनका नाम है डेविट तेलमें और सेकिंड जो साइंटिस्ट है उनका नाम है पावल अगलिच दो नसी आते के साइंटिस्ट हैं इनकी बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं डेविट तिलमेंट ने एक्सपेरिमेंटल फीचर्स को डिफाइंग किया है इन्हों ने कैसे डिफाइंग किया इन्होंने कहा है कि अगर हम एक एरिया ले इस एरिया में अलग-अलग समय पर फार्स्ट इयर में फिर सेकेंड एयर में फिर थर्ड इयर में प्रोड़क्शन करें यहां की प्राइमरी प्रोड़क्टीविटी को चेक करें और उसे कमपेर करें किसी दूसरे एरिया के यार है के डेटा से ड़क्त 난क अब अ ठीक है और यह कैसा होगा हमारा लो बायो डाइवर्सिटी वाला तो डेविट टिल्मेन ने कहा है अपने इस एक्सपेरिमेंट को देख करके उन्होंने यह देखा है कि अगर हम रिच बायो डाइवर्सिटी वाले डिजने प्रोडक्शन करते हैं पर एक्जामपल मैं आप एक्जामपल ले लेता हूं माल लेते हैं 500 केजी पर मीटर स्क्वार पर यह अगर इतना एक साल के अंदर प्रोडक्शन हुआ है बायो मास्क का तो यहां पर दूसरे साल में आपको बहुत ज्यादा बारियेशन नहीं मिलेगा पर एक्जामपल 497 ती बहुत ज्यादा फ्लक्टूएशन नहीं देखने को मिलती हैं किसी रिच बायो डाइवर्सिटी में वहीं पर लो बायो डाइवर्सिटी में प्रोडक्शन के अंदर आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा अगर मैं शुरुवाती डिटा को कंपेर करने के लिए एक्व जा सकता हूं कि पहले साल में बले 500 आया होगा लेकिन नेक्स यह का फ्लक्टूएशन होगा वह काफी ज्यादा होगा एस कंपेर टू रिच बायो डाइवर्सिटी ठीक है तो यहां पर क्या है फ्लक्टूएशन साइंगी तो यह जो है यह डेटा है और एंसे प्लॉट कहा ह प्लॉट तब लागया है प्लॉट वन और मैं क्या क् districts को प्लॉट थेख सकते हों कि जो स्टेट्मेंट आएगी वह लिखेंगे एडिया या फिर लिखेंगे प्लॉट विद कि मोर बाइव डैवर्सिटी नौरं बाइवर्सिटी है शोज कि लेस्ट वेरियेशन अग लेस्ट एयर तो एयर वेरियेशन इन कि प्राइमरी अगे प्रोड़क्टिविटी ऐसे रहे हैं वह बहुत ज़्यादा फ्लक्टुएट नहीं करने माला है तो यह तो बात होगा किसकी डेविड टिल्मेंट की मैं बात करते हैं पाउल एंविच की अनुसार किस तरीके से समझाया गया है समझाती है जो इंपोर्टेंस ऑफ बायो डाइवर्सिटी क्यों जरूरी है यह अभी दक वेल नॉन डिफाइन नहीं है और सब कुछ हमें भी नहीं पता है क्योंकि यह बहुत ही कॉंप्लेक्स एक तरह करें जिसके अंदर रिसर्च जारी है और काफी जारी रहेगी क्योंकि अभी तक हमें तो अपनी बायो डिफिटी के लेवल का भी ठीक ठीक अंदाजा है नहीं वह भी यह एक एस्टीमेशन पर है रोबर्ट में का सेवन बिलियन जो है ना तो अभी यहां पर आल्रेडी बहुत कुछ जानने को पहले से ही है तो हम यह तो नहीं कह सकते कि हमें सब कुछ पहले से पता है कि ऐसे कंट्रिब्यूट करती है एक एको सिस्टम को बहतर बनाने में है ना इसी लिए बायो डिफिटी को बाउल एंविच किसी एक्सपेरिमेंट या किसी थियोरी के साथ ना समझाते हुए एक हाइपोथेसिस से समझाते हैं उन्होंने एक कहानी के के जर्ये इस बात को समस्झाया है जिस कहानी का नाम क्या है रिवेट पॉप पर हाइपोथेसिस तो यहां पर एक बहुत ही फेमस हाइपोथेसिस को पढ़ना है जिसका नाम है रिवेट पॉप पर हाईपो-्थेसिस मैं Without Kien को जैसा कि हम시면रों कि मतलब क्या मंगणत कहानी ज होते हैं किसी दो अलग-अलग component को आपस में जोड़ने के लिए हमें क्या चाहिए बोल्ट चाहिए तो रिवेट का मतलब होता है बोल्ट पॉपर का मतलब है चोरी करना पॉपर का मींस क्या है चोरी करना और है किसी बात हो रही है कलपना की तो इन्हों पावल एलेश ने अप क्या कि किसको फाइदा अब रहें जहां-बहां का इको सिस्टम एसे ही को सिस्टम के रिवेट सिस्टम के बोल्ट जो इको सिस्टम को आपस में Moral जोड़ने कर रुद में और अäre्व होती है adolescents को पो क्यासी है में है 골र कौन है हमारी स्पीशी निफिस इनके अनुसार दे इसके अलावा जब जब यह कहते हैं अपनी कहानी में पॉपिंग शब्ज को पॉपिंग तो यहां का मतलब है एक्स्टिंग्शन ओफ इस्पीशीज और एक शब्द और आएगा इसके अंदर जीसे यह कहेंगे रिवेट ओफ विंग यानि कि नटबोल्ट जो एयर प्लेण के किस हिस्से में लगा होगा विंग में यानि कि बहुत इंपॉर्टेंट नटबोल्ट है उस तरह के नटबोल्ट को हमारी इस एक्जाम्पल में एक स्पीशीज बाना जाएगा जिसे कहा जाएगा की स्टोन इस पीशीज टिक है यह चार हमको याद रखने हैं यह देखो पहली स्टेटमेंट क्या है पहली स्टेटमेंट हम यह कह सकते हैं कि यह कहते हैं कि अगर एक एयर प्लेम के अंदर बैठे हुए पस्पेसेंशर उसके व stimulus को उसके हां攻 कंप करना चूरु कर दें तो शुरुवात में रिविट के चोरी होने का एयर प्लेन के कोई बहुत बड़ा एक्ट देखने को नहीं मिलेगा यानि क्या होता है टिफ पैसेंजर्स इस्टार्ट पॉपिंग अपने साथ चोरी करके ले जाएं तो क्या होगा इनीशियली नो इफेक्ट और इस्टेबिलिटी ओफ एयर प्लेन तो यहां पर इस्टेट्म को एको सिस्टम के लागू करें तो क्या हो जाएगा पैसेंजर्स यहां पर कॉन है हम सकते को सकता है जो चोरी कर रहा है जो खराब कर रहा है इको सिस्टम के अंदर से पॉपिंग औफ समस्पिशीज तो इससे शुरुवात में कोई फरक नहीं पढ़ेगा इसके उपर इस् बट इन लॉंग टर्म अगर यह बहुत लंबे समय तक चला तो क्या होगा लॉंग टर्म में इस्टेबिलिटी ऑफ एयर प्लेटी कीप डिक्रेजिंग घटी जाएगी अगर कुछ लोगों ने केवल कुछ थोड़े से पार्ट्स चुरा लिए एयर प्लेट के अंदर से कुछ पंखा कोई सीट कुछ इस तरह की चीज़ तो एयर प्लेट की स्टेबिलिटी पे कोई बहुत बड़ा फरत खासा फरत नहीं आएगा लेकिन अगर इसी को पैटन बना दिया जाए और वो एयर प्लेट के अंदर पैटन तो हो गया आखरी चीज क्या बात है मारे पास इस हाइपोथेस में की स्टोन इस्पीचिस उसको मैं लिख जाता हूं पहले यह है कि इस रिवेट ओफ विंग अगर इसको चोरी कर लिया जाए इसको रिवेट ओफ विंग को तो क्या होगा इस्टेंट इफेक्ट अं एयर प्लेन स्टेपिलिटी यानि की अगर किसी ऐसी बहुत ही महतुपूर्ण प्रजाती को इको सिस्टम से हटा दो तो तुरंद आपको उसका क्या दिखना शुरू हो जाएगा प्रभाव दिखना शुरू हो जाएगा यह बहुत महत्रकुन प्रजाती कौन हो सकती है किसी छोटे से एको सिस्टम में एक प्रोडूसर हो सकती है जैसे कि एक लेक है उस लेक में खाना बनाने के लिए कुछ आप सपोस कर सकते हैं फाइटो प्लैंक्टन है अगर वो फाइट कर दो खतम कर दो तो उस लेक के अंदर की अपने आप खतम हो जाएगी क्योंकि वही होते है प्रडूसर और उसके बिना कोई भी ट्रैंगल जो है ट्रॉपिकल प्रियामिट का वह बन नहीं सकता है तो यह जो है एक कहानी के शुरूब बताया गया है पाउल विलिश के दोर प्रडूरी यह बताया है एक इस एक्सपरिमेंटल डिटा से और एक इस है तो इसके बाद हम आगे चलते हैं जो इस बारे में है वह बायोडाइवर्सिटी लॉज के बारे में कि प्रिध्वी पर बायोडाइवर्सिति लॉज की समय क्या स्पीड चल रही है कि इतना लॉस ह हो चुका है और इसी स्कुड से चले तो क्या होगा इसमें मनिश्श्री का क्या प्रभाव है क्या रोल है वह सारी बाते है वह देखने वाले हैं इंप्रोंटम्य ऑफ बायोडाइवर्सिटी लॉज का है तो जो इसके फाइदे थे यहां पर कुछ बाते लिखते हैं बहुत इंपॉर्टेंट उसकी बात करते हैं किसके हाँ हैनि मनर्चתי में बनी हैं इस बात का कुछ खासा रिकॉर्ड नहीं है कि उपर हमें डाउट है क्या बोला गया नियू इस्पीशियेशन जो कि नेचुरल हो इस पे हमको है यह लगता तो नहीं है कि ऐसा हुआ है लेकिन क्या एक्स्टिंशन हुआ है अगर आंसे कहें एक्स्टिंशन प्रिजात्यों का एक्स्टिंशन हुआ है क्या तो एंसियाटी कहती है कोई डाउट नहीं है इसका आंसर बिल्कुल हां है येस कि इसका आंसर है येस कि इस पर डाउट है कि हमारे आने से कोई नई स्पीशिस प्रकृतिक रूप से अब इसको सपोर्ट करने के लिए कुछ डेटा है इसकी बात करते हैं जो हमारे पास में है कि सबसे पहले क्या करती है कि आफ्टर दा कि इनवेजन कि आफ यूमन्स कि और पैसिफिक आइलेंट कि प्रिश्वी के ग्लोब को अगर जैसे हमने आपको यहां पर दिखाई देगा कुछ हिस्सा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यूएस एका और यहां कुछ हिस्सा दिखाई देगा आपको किस चीज का ऑस्ट्रेलिया का यह वाला जो पार्ट है यह कौन सा हो गया पास्ट्रेलिया का इसके अलावा यह जो रीजन है यह समद्र इलाका यह पूरा ऊंचीएंशियम का सबसे बड़ा वोशियम है जिसे हम पैसिफिक ओशियम भी कहते हैं ना है का बहुत सारे हैं यह इसे मनिश्य के बहुत बाहर है उस समय के इसाफ से पुराने के लिए बहुत बाहर थे हैं नहीं चाहिए तो जब तक नहीं होगा जब तक नहीं नहीं बनेंगी हम बहुत जाद तखनीके दिकास नहीं करेंगे हम इस एरिया में नहीं जा पाए थे लेकिन जब हम वहां चले गए आप तक दा इन्वेजन तब का डिटा हुआ हमारे जाने से क्या हुआ सब्सक्राइब कर रही है इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंदर्वेशन आफ नेचर के द्वारा दिया गया देटा जो कि उन्होंने अपने 2004 के लिश्ट में दिया था 2004 के लिश्ट में आई यूसीन ने क्या कहा है इन लास्ट कि 500 एस कि कितनी स्पीशीज खत्म हो चुकी है सेवन थर्टी एट कि स्पीशीज एक्स्टिंट हो चुकी है यह कही थी बात उन्होंने 2004 में इसमें से सबसे बड़ा हिस्सा है इन वर्टी ब्रेट्स का कि सेकिंड नंबर पर आते हैं वर्टी ब्रेट्स और थर्ड नंबर पर नुक्सान हुआ है प्लांट को कि इतना प्लांट्स को कि इतना देटा है तो यह देटा रफली है सेवन फिफ्टी एट के आसपास यह देटा है आपका 500 सालों में 2004 से फिछले पांचे सालों में इतनी स्पीशीज और डिफेर्ट डिफेर्ट ग्रुप क्या हो चुकी है एक स्टिंट हो चुकी है और यह देटा पब्लिश इसने किया था इंटर्मेहनल यूनियर फॉर्क दर्वेशन और नेचर ने इसके अलाबा आयू सी एंके 2004 के स्टेटमेंट में एक और बात कहीं गई है वह बात क्या है सेकंड इस्टेटमेंट है इन ही की वह यह है कि मोर देन कि पंद्रा हजार पांसो इस्पीशीज कि आर इन डेंजर ओ अम ये और रजातिया होत्रा फेस्ट क्रहरी है क्या हो जाने का खत्रा है UK कन्कूष वहиком कि सब्से ज्यादा रिस्क किसको है कि जिसको सब्से ज्यादा रिस्क है उशकी percentage है 32 और वह गुप कॉनसा है वह गुप है अथा बेहने सब सब्सक्राइए अखों यहां पर आपको दिया गए है बर्ड का जो रेस्ट है वो अधर है जो रेस्ट आइटिंग दो परसेंट के आस्पास होगा वो अधर से हैं यह वी डेटा किसका है आयू सीन का डेटा है नौ एंस्याटी अपने बुक में तीसरी बात लिखती है कि मोर देन 27 स्पीशीज एक्स्टिंट इन लास्ट 20 इयर पिछले 20 सालों के अंदर कितनी स्पीशीज खतम हो चुकी है लगभग 27 और यह पिछले 20 साल कब से जोड़े जा रहे हैं 2004 से तो नई बुख चतेगी डेटा बदल जाएगा क्योंकि यह डेटा आज अगर आप दिखल होगे कि टुड़े यह डेटा कितना है तो यह डेटा एक लाग पचास हजार के विए उपर है यह 2022 के आपको बतारा है इसी तरीके से यह डेटा चेंज हो जाएगा इसके अलावा कुछ NCRT ने दिये हैं एक्जाम्पल एक्जाम्पल्स ओफ संटेंट इस्पीशीज कोशिश करूंगा कि मैं फोटोस भी साथ साथ लगा दू ताब आप इनको देख पाओ एक बहुत फे बर्ड जो फ्लाय नहीं कर सकती थी मौरेशियस वाली यह एक्जिंट हो चुकी है बहुत फेमस है आज इतना उच्चों को पता ही होगा फिर है एक क्वागा जीबरा की तरह दिखने वाला एक ऑर्गैनिजम है जिसके फोटो यहां पर लगा दूंगा आप इसको देख सकते अब बाद में आपको यहां पर मिलेंगे कुछ इस्पीशी जावन ऐसे बाली और केस्पीयन यह कौन है यह सबस्पीशीज ऑफ टाइगर है इस विस्पीशीज ऑफ टाइगर यह भी क्या है टाइकस्टिंक्ट हो चुकी है थाइलसीन यह एक और और हम लिखने थाइलसीन यह और है जो आप देखो तो दोग दर दिखेगा थोड़ा बत फॉक्स की तरह भी दिखता है वह भी क्या हो गया है एक्स्टिंट हो चुका है तो यह आप नोट करने के लिए और हमारे को एक प्रमाणिकता दिखाने के लिए अपने डिटा में दिया है कि दो एक्चुली में जो बायो डैवरसिटी लॉज है वह एक बड़ा इशू है हमारे सामने आज के समय पर तो यह आप नोट कर लेना अज लास्ट जो हमें इस बारे में आज के लेक्चर में डिसकॉस करना है वह यह कि इस बड़े से लॉस के पीछे आखिर हाथ किसका है इसमें हमारा क्या लेन हम यहां पर एक हैडिंग लेते हैं है इस हुमन है कॉसिंग है दिस लॉस है ओफ बायो डाइवरसिटी है यह बात कर रहे हैं सबसे पहले हमें कुछ डेटा समझे में है कि जो लाइफ ओरिजिनेट हुई थी अर्थ पर लगभग 3.8 बिलियन इयर्स अगो हुई थी है न पूरी प्रिध्वी का निर्वान कब हो था 4.5 बिलियन इयर्स पहले उसके 700 मिलियन साल बाद यानि 3.8 मिलियन इयर बाद 3.8 बिलियन इयर पहले लाइफ बनी थी और अगर यहां से हम आ जाए तुड़े आज तक में जीवन आज तक प्रिध्वी पे कायम है हाला कि कि इस बीच में पांच मेजर मास एक्स्टिंशन हुए हैं क्या हुआ हैं अगर आप से को हैं कि मास एक्स्टींशन क्या होता है तो मैं उसको to 90% of life in short duration थोड़े ही समय के अंदर प्रिथवी का लगभग लगभग सारा जीव अनस्य 90 प्रतिछत का जीवन खतम हो जाए तो यह का कहलाता है यह इतना भी शॉर्ट नहीं है यह शॉर्ट इयर से 1000 तक यानि अगर 100 साल या 1000 साल में प्रिथवी का जीवन खतम हो जायता है तो हम इसे कहते हैं मास एक्स्टिंशन बहुत बड़ा एक्स्टिंशन बहुत बड़ा खत्रा क्योंकि आपको लगेगा यह तो बहुत ज्यादा लॉंग टाइमें से शॉर्ट डूरेशन को कह रहे हैं वह इसलिए क्रिएशन मिलियन या इवन बिलियन ओफ इयर्स का एक प् एक हजार से एक लाग साल का समय अब तो और आपको डिटा बड़ा लगेगा कि हाई एक हजार से एक लाग साल का डिटा जो अब देखने हैं बहुत बड़ा है बट पंदर स्केल ऑफ जियोलोजिकल एरा यह कुछ भी रल्यू नहीं रखता है यह बात हो गई अगर हम बात क इन पांच मास एक्सटेंशन में हमारा कोई रोल है अर्थ के फॉसिल हमें बताते हैं कि वहिए उपना टाउट के कह सकते हैं लो लेकिन क्या यही बात आप आज के मास एक्षेंशन के लिए कह सकते हो इतने दावे से कि हमारे कोने या हमारी एक्टिविटी से किसी भी तरह का प्रिच्वी को नुक्सान नहीं हो रहा है कोई नहीं कह सकता तो लिए सकते हैं येस है यूमन को कॉजिंग मास एक्स्टिंग्शन अगें हम जान कुछ के नहीं मार रहे हैं और ऐसा नहीं है कि हमारे होने से यह सब मर रहे हैं बट हाँ हुमन की प्रेजेंस और हुमन की एक्टिविटी बहुत बड़ा फरक ला रहे हैं अब यह सिक्स्ट एक्स्टिंग्शन खतरनाक क्यों हैं यह समझो यह हमारा सिक्स्ट मास एक्स्टिंशन है यह फास्ट है आज तक हुए सभी मास एक्स्टिंशन में सबसे फास्ट मास एक्स्टिंशन यह वाला है कितना फास्ट है तकरिवन हंड्रेड टू थाउजन टाइम्स यानि कि अगर आपको बताना चाहूं जो लॉस एक लाख साल में होता था वो लॉस अगर मैं मिनिममम वेल्यू लेलू हंड्रेड गुना भी आजका मास एक्स्टिंशन तेज है तो अब कितने सालों में हो जाएगा एक हजार सालों में यानि कि प्रिश्वी ने पिछले मास में जितना नुक्सान एक लाख साल में उठाया उससे बहुत ज्यादा नुक्सान मातरीफ हजार साल में उठालेगी प्रिश्वी इतना लॉस है तो इसलिए हम कह सकते हैं यह स्यूमन है सिग्निफिकेंट रोल इन्दा इंक्रीजिंग उप मास एक्स्टिंशन पेस नौ एक चीजिस के अंदर यह बताया गया है कि अगर यह सब ऐसे ही चलता रहा जैसे चल रहा है मास एक्स्टिंशन तो क्या होगा इन नेक्स्ट हंड्रेड इयर्स एक ही बात है अगें कितने सालों में हंड्रेट्स एयर के अंदर कितना बायो डैवर्सिटी खतम हो जाने की दिशक से भी ज्यादा यह पचांस प्रतिशल भी घताम हो जाएगी अगर इसी स्पीड से क्या होता रहा मास एक्स्टिंशन होता रहा तो इस लेक्चर में हमने सब डिसक्स किया है सब बिसक्स करेंगे कि बायो डैवर्सिटी लॉस्ट को बचाने के ज़रूरत क्यों है और Stay tuned, Jai Hind.